हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं rajcomics में doga सीरीज़ का कॉमिक विशेषांक Doga My Brother का दूसरा और अंतिम भाग। डोगा जिंदा रहेगा तो हम भर्ती करते रहेंगे और वो हमारी वैकेंसी की ज़रूरत को कभी ख़त्म नहीं होने देगा। कानून का तोड़ है मेरे पास, पैसा, मगर क्या डोगा को कोई तोड़ नहीं? उफ, अपराध जगत में डोगा के इस दखल को दूर करना होगा अंगोरे। मैं भी वही सोच रहा हूँ बीबी की उसका दखल रोकने के लिए कोई ना कोई चीज़ तो होगी, पर क्या? जिस दिन वो चीज़ मेरे हाथ लग गई, डोगा का दखल समाप्त हो जाएगा। किरण के दिमाग में भी एक बात ने दखल डाला हुआ था। वो सबूत इकट्ठा करने होंगे मुझे जो सूर्य भैया पर इस बात को साबित कर दे कि वही डोगा है। भैया ने मुझे चैलेंज किया था तो उस चैलेंज के जवाब में मैं डोगा को पकड़कर सूर्य भैया के हवाले करूँगी। इस चैलेंज के विषय में जानने के लिए पढ़ें क्यों फेंका कूड़े पर। अगर सूर्य भैया ही डोगा हैं तो शायद उनके कमरे में मुझे कुछ ऐसी चीज़ें मिलें जो सूर्य भैया का संबंध डोगा से जोड़ती हों। इस बक्से में क्या है? किरण के हाथ उस बक्से को खोलने को मचल उठे। बक्से में से जो चीज़ निकली उसे देखकर किरण की कनपटियां सनसनाने लगी। ये ये तो डोगा की लेदर ड्रेस है और ये डोगा का मास्क, डोगा के दस्ताने। शायद भैया ने डोगा की नई ड्रेस बनवाई है और जल्दी में इसे छुपाना भूल गए हैं। डोगा की ड्रेस की यहाँ मौजूदगी मेरे शक को यकीन का लिबास पहना रही है। ये भैया की जीप की आवाज़ें, शायद भैया आ गए। आने वाला इंस्पेक्टर सूरी था। आज डोगा मेरे हाथ में आकर निकल गया, पर अभी वो मेरे हाथों में से नहीं निकला है। किरण, मैं फ्रेश होने जा रहा जा रहा हूँ, उसके बाद मुझे फिर वापस ड्यूटी पर जाना है। मेरा खाना तैयार रखना। मुझे मालूम है कि वह ड्यूटी डोगा वाली ड्यूटी होगी, क्योंकि डोगा भी रात की ड्यूटी करता है। ठीक है भैया। किरण को उस पल का बड़ी बेसब्री से इंतज़ार था। भैया अपनी वर्दी लेने के लिए उस अलमारी को खोलेंगे। शायद उस पल की उन्होंने कल्पना भी ना की होगी। ओ गॉड, ये ये क्या? डोगा की वर्दी? मैं डोगा की वर्दी तुम्हारे हाथों में ही देखना चाहती थी इंस्पेक्टर सूर्य। मेरा एक काम तो हो गया। डोगा की वर्दी यहाँ? डोगा की नहीं भैया, आपकी वर्दी। किरण तू और ये क्या बक रही है? डोगा की वर्दी मेरी वर्दी कैसे हो गई? क्योंकि डोगा आप ही हैं। उस दिन हॉस्पिटल में जब मैं डोगा का पता लगाने की मुहिम चला रही थी तो डोगा से आपका ही ब्लड सैंपल मैच किया था। यह सब जानने के लिए पढ़ें क्यों फेंका कूड़े पर। किरण, चीख कर आप इस हकीकत को नहीं बदल सकते भैया, वरना बताइए कि ये वर्दी आपकी वार्डरोब में क्या कर रही है? तेरा दिमाग खराब हो गया है। मुझे क्या पता ये वर्दी कहाँ पर यहाँ कैसे पहुँची। भैया, ये बात सच है कि आप सभी आप अभी भी नहीं मानेंगे कि आप ही डोगा हैं। मैं वक्त आने पर आपको दिखा दूंगी कि आप ही डोगा हैं। किरण सुन, पागल मत बन। ये विचार दिल से निकाल दे कि मैं डोगा हूँ। उफ, चली गई। आखिर डोगा की ये वर्दी यहाँ आई कैसे?
और मेरी दूसरी पुलिस की वर्दी कहाँ गई? पुलिस की वर्दी गायब है। तभी टेलीफोन की घंटी कर्कशा उठी। इंस्पेक्टर सूर्य ने चोंगा उठाकर कान से लगाया। ओ, तुम जिसने मुझे गुगली वाली खबर दी थी? हाँ, तुम मुझे मधुमक्खी कहकर पुकार सकते हो इंस्पेक्टर सूर्य। तुम्हारी इन्फॉर्मेशन ठीक थी। तुम चाहो तो पुलिस तुम्हें इनाम दे सकती है। इनाम का लालच देकर मुझ तक पहुंचने की तुम्हारी कोशिश बेकार है इंस्पेक्टर। तुम अपनी वर्दी ढूंढ रहे हो ना, तो वो तुम्हें एक जगह पर मिलेगी, पता नोट करो। ठीक आधे घंटे बाद। यही पता है। इंस्पेक्टर सूर्य उस गोदाम जैसी जगह का दरवाज़ा खोलकर जैसे ही अंदर घुसा, वुफ कर, ये कुत्ते कहाँ से आ गए? और ये मेरी तरफ ऐसे बढ़ रहे हैं जैसे मैंने ही इन्हें पाला हो। अभी तुम नहीं समझोगे इंस्पेक्टर सूर कि मैंने ही इन्हें वर्दी में समाई तुम्हारी गंध सुखाकर इनसे तुम्हारी जान पहचान करवाई है। और ये क्या, कुत्ते हथियार कहाँ से ला रहे हैं? कभी मैं डॉग ट्रेनर थी, वो शिक्षा आज काम आ गई। ये हथियार मेरी ओर बढ़ा रहे हैं जैसे मुझे देने की चेष्टा कर रहे हैं। फुफ, आखिर ये चक्कर क्या है? क्या ये मधुमक्खी की हरकत है? ऐसी हरकत से वो क्या सिद्ध करना चाहती है? कौन है ये मधुमक्खी? वो अपने आप को मधुमक्खी क्यों कहती है और मेरी वर्दी कहाँ है? वापस लौटने के अलावा दूसरा कोई चारा ना था, लेकिन भैया ये वर्दी पहन लो, कुछ कुत्ते आपको ठीक से पहचान नहीं पा रहे, तब वो आपको ठीक से पहचानेंगे। किरण तुम? हाँ, मैं देखने चली आई थी कि मेरे भैया नाइट ऑफ नाइट doga की ड्यूटी कैसे निभाते हैं। नाइट ऑफ नाइट का मतलब रात का राजा। किरण, तू पागल हो गई है, मैं doga नहीं हूँ। doga के ब्लड सैंपल व डीएनए से आपके ब्लड सैंपल व डीएनए का मिलना, इस वर्दी का आपके कमरे से मिलना, इन कुत्तों की आपसे दोस्ती यह जाहिर करने के लिए काफ़ी है कि doga आप ही हैं। लेकिन मैं आपको doga के रूप में पकड़ूंगी। अब मेरे सामने doga के रूप में मत आना भैया, वरना आपको अपना मास्क उतार कर मुझे अपना अपना चेहरा दिखाना होगा और तब आप इनकार नहीं कर पाएंगे कि नीचे जो सूरत निकली निकली है वो मेरे भैया सूर्य की नहीं है। रुक रुक किरण, मैं तुझे अभी यह सबूत दिए देता हूँ कि doga मैं नहीं हूँ। अगर मैं doga होता तो यह वर्दी मुझे बिल्कुल फिट हो आती। देखो, ये मास्क मेरे चेहरे के नाप का नहीं है। वर्दी को शरीर पर फिट करने के लिए शरीर व चेहरे पर पैडिंग की जा सकती है या फिर नीचे बुलेट प्रूफ जैकेट भी हो सकती है। ये आपके doga ना होने का पुख्ता सबूत नहीं हुआ, जबकि मैंने आपके doga होने के कई पुख्ता सबूत आपको दे दिए हैं। अब आखिरी सबूत तब दूंगी जब आप मुझे doga के रूप में मिलेंगे। ये सचमुच पागल हो गई है। मधुमक्खी की आंखें उस वक्त हज़ार हज़ार वाट के बल्ब की तरह चमक रही थीं। जो बात मैं इसे साबित करने की कोशिश कर रही थी वो सच निकली, क्योंकि इंस्पेक्टर सूर्य ही doga निकला। और मेरे पास इंस्पेक्टर सूर्य के doga होने के सभी सबूत इस कमरे कैमरे में मौजूद हैं। इसमें मौजूद फिल्म देखकर कोई भी ये बात आसानी से मान लेगा कि सूर्य ही doga है। ये खबर बीबी के लिए अति महत्वपूर्ण हो सकती है। खबर व फिल्म वाकई महत्वपूर्ण थी। ये ये सूर्य के हाथ में doga की वर्दी है। देखते जाओ बीबी, देखते जाओ। ओह, सूर्य कुत्तों के बीच, कुत्ते हथियार लेकर आ रहे हैं। सूर्य doga की वर्दी पहन रहा है। doga ने सूर्य ने doga का मास्क भी लगा लिया है। ये तो पूरा doga बन गया।
इस वीडियो फ़िल्म के लिए तो मैं तुम्हें अंडरवर्ल्ड का अपना ताज भी दे दूँ तो कम होगा मधुमक्खी। अपराध जगत को डोगा की मौत लाकर दी है तुमने। अब डोगा को मारना आसान होगा क्योंकि अब हम डोगा को नहीं, सूर्य को मारेंगे। चारा किरण से बढ़िया क्या हो सकता था? Very simple, very easy. Kiran इस लाइब्रेरी में है। मैं उस पर क्लोरोफॉर्म स्प्रे करूँगा। वो बेहोश हो जाएगी। उस वक्त हम सब उसके पास पास ही रहेंगे। हम ऐसा शो करेंगे जैसे किरण हमारी ही साथी है। हम उसे हॉस्पिटल ले जाने के बहाने वहाँ से किडनैप कर लेंगे। और वेरी सिंपल, वेरी इजी, इसे फ़ौरन हॉस्पिटल ले जाओ। वही तो ले जा रहे हैं। किरण को हॉस्पिटल ले जाने के लिए एक कार बाहर उनका इंतज़ार कर रही थी और कोई उस कार का। कार क्यों रोक दी commander? Very simple, very easy. तेरा बाप जो सामने खड़ा है। धोखा? इस लड़की को क्या अपने बाप का माल समझ कर उठाकर ले जा रहे थे? चिम चिम चिम। आ! ओह, इन्हें मैंने मारा है। ये तो मैं किडनैप करके ले जा रहे थे। किसी पर हमदर्दी जताकर उसे अस्पताल ले जाने वाली सूरतें ऐसी नहीं होती। इन्होंने मुझे क्लोरोफॉर्म से बेहोश करने बेहोश करने की चेष्टा की थी, लेकिन मैंने ऐन वक्त पर सांस रोक ली थी। फिर भी मुझे बेहोशी आ गई थी। पता नहीं कौन लोग हैं ये। By the way brother, thanks. मैं जानती हूँ कि जिसका तुम जैसा भाई हो उस बहन को कुछ नहीं हो सकता। तो तुम पर फिर पागलपन का दौरा पड़ रहा है। भाई तो हूँ मैं तुम्हारा, मगर मैं तुम्हें भैया कहने का अधिकार नहीं दे सकता मेरी बहन। पागलपन छोड़ दो, वापस जाओ। अपनी सूरत दिखा दो तो तुरंत चली जाऊंगी, क्योंकि मैं अपने भैया से पूछना चाहती हूँ कि क्यों नहीं उन्होंने उस डांसर जूली का कत्ल भी डोगा के नाम लिख दिया। अगर वो ऐसा कर देते तो विजय क्वात्रे जेल जाने से बच जाता। अगर मैं वाकई सूर्य होता तो ज़रूर कर देता, साथ ही अपनी शक्ल भी दिखा देता, लेकिन मैं कोई और हूँ, कोई और हूँ मैं। अगर यह मास्क हटाया तो वो सूरत तुम्हारे सामने उजागर हो जाएगी। तुम्हारे शक और वहम का इलाज मेरे पास नहीं है। सॉरी। ये पागल लड़की अपने उस भाई को मुसीबत में डालेगी जो मेरा भाई भी, मेरा भी भाई है। मुझे कुछ करना होगा, सूर्य से मिलना होगा मुझे। भैया ठहरो, रुको। किरण जाने के लिए पलटी। वेरी सिंपल, वेरी इजी। <laughs> उफ, इस बार किरण लंबी बेहोशी से नहीं बचने वाली थी। इंस्पेक्टर सूर्य पर भी उस संकट की परछाई पड़ चुकी थी। तुम्हारी बहन बीबी के कब्जे में है। तुम्हारे लिए अच्छा होगा कि चुपचाप कार में बैठ जाओ। उसे अंधेरे हॉल में लाकर छोड़ दिया गया। यहाँ इतना अंधेरा क्यों है? मेरी बहन कहाँ है? क्या चाहते हो तुम मुझसे? जवाब में सामने एक स्क्रीन रोशन हुई। ये ये तो मैं हूँ। डोगा की वर्दी मेरे हाथ में है। मैं कुत्तों के बीच, उफ, ये दृश्य कब और किसने शूट किए? ये उस वक्त का सीन है जब मैं किरण को डोगा की ड्रेस पहनकर दिखा रहा था, मगर कैमरामैन ने किरण को नहीं, किरण को कहीं भी शूट नहीं किया है। डोगा की वर्दी और मास्क के एंगल ऐसे लिए गए कि ताकि वर्दी और मास्क कहीं से भी अनफिट ना दिखे और यही लगे कि मैं ही डोगा हूँ। दूसरे ही पल इंस्पेक्टर सूर्य के जबड़े सख्ती के साथ भिसते चले गए। मैं समझ गया कि ये तुम्हारी हरकत है किरण। तुम मुझे डोगा साबित करने के लिए मेरे पीछे लगी हो, जबकि डोगा मैं नहीं कोई और है। वो फिल्म देखते ही मैं जान गया हूँ कि तुमने अपने अपहरण का नाटक रचकर मुझे यहाँ आने पर मजबूर किया है ताकि मैं तुम्हें डोगा बनकर बचाने पहुँचूँ। तुम सुन रही हो ना? मेरे सामने क्यों नहीं आ रही? जवाब में सारा हॉल रोशनी से भर गया। Kiran, very simple, very easy.
हमें यह वीडियो कैसेट मधुमक्खी ने दी है। हम नहीं जानते कि वो तुम्हारी बहन थी या कोई और। वैसे वो तुम्हारी बहन होती तो हमें यह नायाब कैसेट तुम्हारी मौत की शर्त पर कभी न दे दी। मधुमक्खी मेरी मौत चाहती है, पर क्यों? इस कैसेट से यह साबित होता है इंस्पेक्टर सूर्य की दिन में कानून की वर्दी पहनकर कानून की रक्षा करने वाला इंस्पेक्टर सूर्य और रात का रक्षक बनकर कानून तोड़ने वाला डोगा तुम ही हो। <laughs> स्क्रिच। यह वीडियो कैसेट तेरी मौत की एवज में हमें पचास करोड़ रुपए का वो इनाम दिलाएगी जो अंडरवर्ल्ड ने तेरे सिर पर रखा है, क्योंकि तेरा सिर थोड़ी देर में हम कलम करके डोगा का नाम कानून और इतिहास की किताबों में गुम कर देंगे। अगर मुझे डोगा समझोगे तो बहुत पछताओगे बीबी, क्योंकि मेरी मौत के बाद भी डोगा मुंबई में दिखाई देगा, और इसलिए दिखाई देगा क्योंकि मैं डोगा नहीं हूँ, डोगा कोई और है। हकीकत का पता चलेगा तो उस वक्त यही अंडरवर्ल्ड तुम्हारे शरीर के पचास करोड़ टुकड़े कर देगा। तुम्हारी भलाई इसी में है क्या अपने आप को कानून के सुपुर्द कर दो और मेरी बहन को छोड़ दो। बीबी ने ज़बरदस्त अटास लगाया। <laughs> बंदूक की गोलियों से चुम चुम करने वाला डोगा, बम के धमाकों को बूम बूम करने वाला डोगा आज कितना लाचार और बेबस सा खड़ा मुझसे याचना कर रहा है। मुझे बहुत सुकून मिल रहा है ये देखकर। <laughs> बीबी, देर मत करो, डोगा राख के ढेर में से भी चिंगारी ढूंढ सकता है, उससे पहले उसे ढेर कर दो। ये काम मैं कमांडर को सौंपता हूँ। उम्मीद है कि सूर्य कोई गड़बड़ नहीं करेगा, क्योंकि उसकी बहुत बहन बिजली की तारों से बधी है। मेरे आदमी की उंगली का हल्का सा भी स्पर्श उन तारों में विद्युत दौड़ा देगा और तब <laughs> वेरी सिंपल वेरी इजी। लेकिन हम डोगा की मौत को पूरी तरह से सेलिब्रेट करेंगे। आज शैंपेन की बोतल मैं खोलूंगा, कल पूरी मुंबई का अपराध जगत खोलेगा। प्लंक। जो हो रहा था वो किरण के लिए असहनीय था। भैया, अपनी कुत्ता फौज को बुलाती क्यों नहीं? मैं डोगा नहीं हूँ किरण। ये लोग अपना वजूद, आपका वजूद मिटाने पर तुले, क्या अब भी डोगा खामोश रहेगा? मैंने तो सुना है बहुत आग है डोगा में, डोगा के सीने में अपराधियों को जलाने के लिए। उस आग को धधकाते क्यों नहीं? वो आग डोगा के सीने में है जहाँ रिश्तों की कोई अहमियत नहीं। लेकिन मैं डोगा नहीं हूँ, मैं सूर्य हूँ, तेरा भाई तुझे अपने सामने मरते नहीं देख सकता। ओ, समझ गई, मेरी ज़िंदगी बचाने के लिए पूरी मानवता के दायित्व को दांव पर लगा रहे हैं आप। नहीं भैया, ऐसा मत करें, यह समय भावनाओं पर कुर्बान हो जाने का नहीं है, वरना ये शैतान मिलकर डोगा के वजूद को मिटा देंगे। हा हा हा, वेरी सिंपल वेरी इजी। हा हा हा, to be hang till death, very simple very easy. खटाक नहीं, गला फाड़कर चीखी थी किरण। इंस्पेक्टर सूर्य का पूरा शरीर फांसी के फंदे पर झूल गया था। उस काले मौत के कपड़े के नीचे सूर्य की पुतलियां जरूर ऊपर को चढ़ गई होंगी। मौत हद से हद कुछ सेकंड ही दूर थी उससे, मगर ये फासला उन गोलियों ने बढ़ा दिया। चुम चुम, वेरी सिंपल वेरी इजी, चुम चुम, आ वेरी सिंपल वेरी इजी।
ये ये गोलियाँ कौन चला रहा है? तुम खुद को जुर्म की दुनिया का बाप कहते हो, मैं तुम्हारा भी बाप हूँ। पहचान लिया मुझे? चुम खनाक। आ डोगा? नहीं, ये नहीं हो सकता। डोगा तो चुम चुम चुम। डोगा तो मैं ही हूँ। तुझे बार बार समझाता रहा कि तू अपने सूर्य भाई पर डोगा होने का संदेह करके उसे बड़ी मुसीबत में डाल रही है, पर तू नहीं मानी। भड़ाक! और आज अंजाम तेरे सामने है। अगर मुझे यहाँ पहुँचने में एक क्षण की भी देर हो जाती तो अपने भाई को खो बैठती। तो फिर वो ब्लड सैंपल मिल सकते हैं। करोड़ों केसों में से किसी एक की सभी ब्लड रिपोर्ट्स आपस में मिल सकती है। ठाक! संयोग से सूर्य और डोगा की भी मिल गई। उसी को तूने इस बात का आधार मान लिया कि सूर्य डोगा है। अगर सूर्य डोगा है तो बता कि मैं कौन हूँ। मुझ पर अविश्वास मत करना। मेरी एक एक हरकत से तुम्हें मेरे डोगा होने की बू आएगी। वो देखो, मेरे बुलाने पर मेरी कुत्ता फौज आ गई। और अब ये मेरे आदेश पर इन गुंडों की चमड़ी उधेड़ डालेंगे। फुफ फुफ, नहीं! डोगा, तू उसे भी नहीं बचा पाएगा। मैं उसे तो बचा लूँगा, मगर तू अपना हाथ नहीं बचा पाएगा। खट आ! बीबी ने चाकू बाहर निकाल लिया। एक बार फिर उसका हाथ स्विच बोर्ड की तरह बढ़ा, लेकिन धाए! हाथ पीछे रख बीबी, बहुत कीमती है ये जान। ओ! डोगा की ज़िंदगी तो हिंसा की आग में जल रही है, उसके लिए रिश्ते कोई मायने नहीं रखते। लेकिन सूरज की ज़िंदगी को बहन और भाई जैसे रिश्तों का एहसास पहली बार हुआ है, और उसके इस एहसास को तेरे हाथ तोड़कर डोगा ही बचाए रख सकता है। डोगा ने किरण को उन तारों से मुक्त कराया। दोबारा सूर्य को डोगा समझने की भूल मत करना। जाओ, जाकर उसे बाहर निकालो। लेकिन यह सच है कि तेरा भाई ही डोगा है, यानी मैं सूरज। किरण डोगा की बहन है, सूर्य डोगा का भाई है। जानने के लिए पढ़े क्यों फेंका कूड़े पर। Doga is also your real brother my sister. Doga ने वे तारे बीबी के शरीर पर लपेट दी। नहीं डोगा, ये तुम क्या कर रहे हो? वही जो थोड़ी देर पहले तुम कर रहे थे। बीबी की चीखें गूंज उठी थी। किरण की मदद पाकर सूर्य उस गड्ढे से बाहर आकर बड़ी तेज़ी से वहाँ पहुँचा था, लेकिन डोगा कहाँ गया? आपकी बहन को बचाने के बाद वो चला गया। लेकिन वो वीडियो कैसेट वो अभी भी मुझे फंसा सकती है, क्योंकि उसमें वो सारे दृश्य मधुमक्खी ने शूट कर रखे हैं जो मुझे अभी भी डोगा साबित कर सकते हैं। वो कैसेट कहाँ गई? भैया वो देखो, कैसेट उसके हाथ में है। रुक जाओ मधुमक्खी, थाए। सूर्य की हिरण की तरह कुलाचे भरता वहाँ पहुँचा, लेकिन मैं इसका मास्क हटाता हूँ ताकि तुम्हें पता लग सके कि ये कौन है जो तुम्हें डोगा साबित करना चाहती है। डोगा ने उसके चेहरे से नकाब खींच डाला। तो तुम प्रभा? हाँ, तुम्हारे कारण मेरे भाई को जेल हुई। मैंने तुमसे कहा था कि अगर तुम उस डांसर का कत्ल भी डोगा के नाम कर दो तो इससे डोगा को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मगर मेरा भाई जेल जाने से बच सकता था। मगर तुम फ़र्ज़ की हथकड़ियों से जकड़े हुए थे। तुम्हारे फ़र्ज़ ने एक निर्दोष इंसान को जेल का कलंक लगा दिया। मैंने उसी समय तय कर लिया था कि मैं लोगों को बताऊंगी कि ये फर्जीला चेहरा दरअसल डोगा का है।
ताकि लोग तुम पर वैसे ही थूके जैसे उन्होंने भैया पर थूका। doga की ड्रेस भी मैंने ही तुम्हारे कमरे में छोड़ी थी। बीबी के आदमी मानव बम बेल्टे लेके आ रहे हैं, ये खबर दरअसल मुझे भैया से पता लगी थी, जो कई दिनों से बीबी के पीछे लगे थे। मैंने तुम्हें doga साबित करने की कैसेट बनाने के लिए हर संभव कोशिश की, मगर तुम doga के कारण ही बच गए। तुमने जो किया भावनाओं में बहकर किया, लेकिन याद रखो, doga की गोली अनजाने में भी किसी निर्दोष की जान नहीं लेती। तुमने जो काम किया, तुमने जो काम सूर्य को करने को कहा था, वो इंस्पेक्टर सूर्य जैसा कर्तव्यनिष्ठ पुलिस अफसर ही कर ही कर ही नहीं सकता था, क्योंकि उससे doga का चरित्र दागदार हो जाता। तुम्हारा फैसला मैं इंस्पेक्टर सूर्य पर ही छोड़ता हूँ। इसे तो मैं छोड़ दूंगा, क्योंकि इसने जो कुछ किया वो भावनाओं में बहकर किया, लेकिन तुम जो कुछ कर रहे हो वो जानबूझकर कर रहे हो। मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा doga. आह! छनाक! किरण, ये क्या किया? उफ, doga तुम्हारी वजह से निकल गया। Thank you sister. मुझे चक्कर आ गया था भैया, इसमें मेरा क्या कसूर? हटो, मुझे उसके पीछे जाने दो। फिर प्रभा, ये क्या कर रही हो? सचमुच भैया के प्यार ने मेरी आंखें बंद कर दी थी, मगर doga ने मेरी आंखों पर पड़ा पर्दा हटा दिया। मैं सचमुच एक ऐसा गुनाह करने चली थी जिसकी कोई माफ़ी नहीं होती। कुछ लोग अपने फ़र्ज़ की रक्षा अपनी जान देकर भी करते हैं। तुम्हारा भाई उन्हीं में से एक है। तुम खुशनसीब हो कि तुम्हें इंस्पेक्टर सूर्य जैसा भाई मिला। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं doga के अगले कॉमिक विशेषांक ये शादी होकर रहेगी। तब तक के लिए धन्यवाद।